आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, इस क्वेश्चन में गिवन है prove that two root three minus five is rational. Okay, हमें एक नंबर गिवन है that is two root three minus five. Okay, हमें क्या प्रूव करना है, ये irrational नंबर है। ओके, तो देखो कैसे प्रूव करते हैं। कभी भी अगर आपको irrational प्रूव करना हो तो क्या करेंगे, लेट द, ये जो हमें नंबर गिवन है बी रैशनल। हम हमेशा उल्टा लेके सपोज करते हैं। ओके, हम हमेशा उल्टे से स्टार्ट करेंगे। हमें irrational प्रूव करना है, इसे रैशनल मान लो। ओके, तो देखो इसके बहुत सारे मेथड्स हैं, इसमें कोई मेथड स्पेसिफाई तो करा नहीं क्वेश्चन में, तो हम कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो देखो हमें एक चीज़ पता है, अगर मैं rational number, okay rational number है, इसमें अगर रैशनल नंबर को ही ऐड करूँगा तो रैशनल नंबर ही मिलेगा हमें। Sum of two rational number is always rational number. Okay, तो हमने जो अजम्पशन मानी है उसके अकॉर्डिंग तो रैशनल है, मतलब two root three minus five ये जो नंबर है ये है रैशनल। ओके, तो रैशनल है मतलब पी बाई क्यू फॉर्म में लिख सकते हैं हम इसे। Okay, P by Q form में लिख सकते हैं। और यहाँ पे जो पी और क्यू है ये दोनों क्या है, इंटीजर्स हैं, ये दोनों इंटीजर्स हैं और Q not not equal to zero होगा। ओके, डिनोमिनेटर का भी जीरो थोड़ा ना हो सकता है। ओके, तो हमने क्या बोला, रैशनल प्लस रैशनल रैशनल ही होता है। ओके, अब मुझे पता है फाइव एक रैशनल नंबर है, तो मैंने फाइव दोनों साइड ऐड कर लिया। ओके, तो ये अभी भी रैशनल ही रहेगा और ये भी अभी भी रैशनल ही रहेगा। ओके, कोई डिफरेंस तो आएगा नहीं। ओके, अब ये देखो माइनस फाइव प्लस फाइव तो हो गया कैंसिल, तो इधर क्या बचा टू रूट थ्री, और इधर क्या बचा एलसीएम ले लो p plus five Q upon Q, दोनों रैशनल है। ओके, दोनों साइड रैशनल ये भी है नंबर। ओके, अब टू यहाँ मल्टीप्लाई में, अगर मैं उधर भेजना चाहूँ तो डिवाइड में आ जाएगा, तो हो जाएगा p plus five Q upon यहाँ क्या हो जाएगा टू क्यू, उधर से टू आया ना। ओके, तो देखो ये दोनों रैशनल थे ना दोनों साइड। ओके, बट अब क्या दिक्कत हो गई, ये जो है ये तो रैशनल है। ओके, ये एक रैशनल नंबर है, कैसे, ये फ्रैक्शन में भी है। ओके, पी और क्यू जो भी जहाँ पे भी पी क्यू लिखा है वो तो इंटीजर्स है, फाइव टू ये सारा कुछ सब कुछ इंटीजर ही तो है, तो मतलब ये रैशनल हो गया ये नंबर। बट ये जो रूट थ्री है ये क्या हो गया, ये तो एक irrational नंबर है, क्योंकि किसी भी नंबर के साथ अगर रूट आता तो irrational होता है। तो देखो ये तो गलती हो गई, irrational नंबर कभी रैशनल नंबर के इक्वल हो सकता है नहीं, मतलब हमने सारा कुछ गलत कर दिया। और ये गलती का रीज़न क्या रहा होगा, ये गलती का रीज़न हमारी एजम्पशन रही होगी कि जो हमने इसे रैशनल माना, ये हमारी गलती हो गई। तो देखो अब ये रैशनल तो नहीं है, इतना तो साबित हो गया। तो अब ये अगर रैशनल नहीं है तो बचा क्या, irrational. तो हमने प्रूव कर तो दिया कि ये एक irrational नंबर है। ओके, ये होता है मेथड ऑफ कॉन्ट्रडिक्शन, मतलब पहले गलत अज्यूम करो कुछ गलती आएगी लास्ट में, फिर बोलो ओहो हम तो स्टार्टिंग में गलत थे, तो इसका अल्टरनेट होगा सही, मतलब irrational हो गए। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।